स्वागत है आपका अपने YouTube channel green line solution पर। और आज हम लेकर आए हैं मिसलेनियस प्रॉब्लम Reasoning ये तर्क शक्ति। देखिए इसमें हम मिसलेनियस प्रॉब्लम मैथ का भी लाते हैं और ये आप आज Reasoning का लाए हैं, दोनों का लाते रहेंगे। इससे क्या होगा कि आपका कम समय में तैयारी बेहतर हो जाएगी। यदि कोई छात्र हैं जो कहीं बाहर काम करते हैं, उसको पढ़ने का ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है, वो पूरा सिलेबस नहीं पढ़ पाते हैं, तो इस तरह से पैटर्न पता करके और वो अपने जो सेट निकलता है जो एग्ज़ाम्स का, उसको ना देख करके इससे वो बहुत अच्छा से तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट प्रश्न। इसमें दस तरह के प्रश्न बताएंगे हर videos में और आप उसे देखते जाइए, आपको बहुत ही फ़ायदा होगी। ये फर्स्ट प्रश्न देखते हैं। बोला जा रहा है किसी सांकेतिक कूट भाषा में ब्रदर को ये C S P U I F S लिखा जाता है, तो उसी कूट भाषा में सिस्टर को क्या लिखा जाएगा। तो देखिए इस तरह के प्रश्नों को सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये ब्रदर दिया हुआ है, ये टी है यहाँ पर, ठीक है। ये ब्रदर को क्या लिख रहा है, ये देखिए यहाँ पर ये C S P U I F S लिख रहा है, तो बोला सिस्टर को क्या लिखेंगे, ये सिस्टर को क्या लिखेगा। तो देखिए यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले क्या हो रहा है। आज बहुत बेसिक से लिया हूँ, ये बेसिक video है, उसके बाद हल्का सा धीरे धीरे लेवल बढ़ाते जाएंगे। बी से क्या आया है, सी, मतलब एक जुट रहा है। आर से एस, एक प्लस हो रहा है। फिर ओ से पी, ओ से पी, टी से U, H I E F R S, इसका मतलब एक एक करके बढ़ रहा है, plus one plus one plus one plus one करके यहाँ पर बढ़ रहा है। तो यहाँ क्या करेंगे, एस से क्या होगा मेरा, एस से टी, तो टी देखिए किसमें किसमें है, ये इसमें है, इसमें है, ये तो होगा नहीं, ये नन ऑफ this देख लेते हैं पहले। टी, एस से टी, आई से फिर जे, तो आई के बाद जे इसमें भी है, जे इसमें भी है। एस देखिए एस के बाद फिर टी होगा, टी यहाँ भी है, टी यहाँ भी है। फिर देखिए टी, यहाँ पर टी है, टी के बाद फिर क्या होता है, यू होता है, यू होता है, टी में एक ऐड कर देंगे तो यू आ जाएगा। यू देखिए इसमें नहीं है, इसमें है। फिर ई के बाद एफ, आर के बाद एस, मतलब ये मिल रहा है option number B is the right answer. तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। इसका जो कोडिंग है याद करने का मैंने एक video बना दिया है, बहुत ही ट्रिकी video है, उसको आप जा कर के देख लीजिएगा। आपको ये जो इसका नंबरिंग है, जब लेवल इसका बढ़ जाएगा, जो नंबरिंग बताएंगे इसका ज़्यादा बड़ा बड़ा नंबरिंग आएगा। जैसे यहाँ पर देखिए प्लस वन हो रहा था, इसलिए आप लोग तुरंत आसानी से बना लिए। कभी माइनस दो, प्लस तीन, माइनस दो, इस तरह से बढ़ता घटता है, तो वहाँ पर आपको सबका अपना अपना कोड याद रखना बहुत ज़रूरी है। जैसे देखिए A B C D letter है ये, ए बी सी डी, तो सबका अपना अपना कोड होता है, इसका वन, इसका टू, इसका थ्री, इसका फोर, ठीक है।
ये नेक्स्ट प्रश्न बोल रहा है, यदि किसी कूट भाषा में मोहन को five six two three seven तथा युमा को ये फाइव एट फाइव थ्री लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में हनुमान को क्या लिखा जाएगा? तो देखिए इसमें क्या किया गया है, सबसे पहले लिखते हैं मोहन को। ये मोहन है, मोहन के लिए कोड दिया है यहाँ पर, ये तीन दो पाँच है, यहाँ पर भी तीन दो पाँच है, मतलब इसका five six two three seven. Uma का भी कोड दिया हुआ है, ये उमा का कोड है एट फाइव थ्री। अब ये कोडिंग को समझना पड़ेगा। देखिए सबसे पहले कोडिंग क्या सेटिंग किया है, ये कोडिंग को पहले समझना पड़ेगा, तभी हम लोग हनुमान के बारे में लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ एम का पाँच है, ठीक है, एम के सामने यहाँ भी देख रहे हैं एम का पाँच है, मतलब लग रहा है सबका कोड दिया हुआ है, अपना अपना विशेष कोड ये बना के दिया हुआ है, क्योंकि एम का ऐसे अल्फ़ाबेट में जो होता है तेरह होता है एम का, लेकिन यहाँ पर देखिए फाइव इसका सामने है और यहाँ भी फाइव है, इसका मतलब एम का कोड फाइव है। अब देखते हैं और किसी का जो डबल है रिपीटेशन, देखिए ए का भी थ्री है, यहाँ भी थ्री है, इसका मतलब सबका अपना अपना कोड दिया गया है, यहाँ पर खुद ही दिया हुआ है, अपने से कोड बनाया हुआ है। तो देखिए एम का कितना हो गया फाइव, तो एम कहाँ इसके जगह बिठा देंगे फाइव, ए का हो गया थ्री, एन के सामने कितना है सेवन, इसका हो जाएगा सेवन, एच है, एच देखिए एच सबसे पहले है दो, तो यहाँ पर देखिए इतना ही से हम लोग ऑप्शन में टिक लगा सकते हैं, ये तो नहीं होगा क्योंकि दो से शुरुआत नहीं है, ये भी शुरुआत नहीं है दो से, यहाँ पर जब लास्ट में सेवन मिल गया, ये इतना मिल गया तो बीच में ही आएगा ही, ऑप्शन नंबर ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन पूरी कंफर्म कर लेते हैं यहाँ पर बीच में क्या आएगा। तो देखिए ए, ए के लिए फिर क्या है तीन है, यहाँ पर भी तीन है। फिर देखिए एन, एन के लिए सेवन है, सेवन भी तो यहाँ रिपीट हो रहा था ना, यहाँ पर नहीं एन एक ही है यहाँ पे, यहाँ पे हो गया सेवन। उसके बाद क्या है फिर यू, यू के लिए कितना है देखिए एट है, मतलब ये मिल गया पूरा क्लियर रूप से। तेईस अठहत्तर तिरपन सात, तेईस अठहत्तर तिरपन सात, ये ऑप्शन हो गया इसका राइट आंसर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। देखिए नेक्स्ट प्रश्न में बोल रहा है निम्न दी गई श्रृंखला में कौन सा पद गलत है। तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले देखते हैं कौन सा पद यहाँ पे जो है गलत है। देखिए सबसे पहले यहाँ पर पता लगाना पड़ेगा कि इसमें श्रृंखला में ये क्या चल रहा है, क्या हो रहा है। देखिए यहाँ दो से चार है, आठ है, तीन है, और फिर यहाँ पर देखिए दस है, फिर यहाँ पर सत्ताईस है, फिर ये चार सोलह, फिर ये चौंसठ दिया गया है। मतलब देखिए तेज़ी से कहीं बढ़ कहीं घट रहा है, मतलब ये स्क्वायरिंग का काम हो रहा है। इस तरह के प्रश्नों को क्या करें, देखिए दो का पावर यदि एक कर दिया जाए दो आ गया, दो का पावर दो करके देखते हैं चार आ गया, दो का पावर तीन करके देखेंगे तो आठ आ जाएगा, मतलब एक दो तीन चला। यदि फिर अगर तीन लेते हैं, तीन का पावर एक करते हैं तो ये तीन रहता है, यदि अगर स्क्वायर कर दें तो तो कितना आ जाएगा, यहाँ नाइन आ जाएगा, जो कि यहाँ टेन दिया हुआ है। अच्छा फिर देखते हैं आगे, तीन का पावर तीन कर देंगे, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस आ जाएगा। फिर तीन खत्म हुआ, दो खत्म हुआ, अब कितना आ जाएगा चार, चार का पावर एक करेंगे तो चार, चार का पावर दो करेंगे तो सोलह, चार का पावर तीन करेंगे तो चौंसठ। मतलब यही श्रृंखला ये चल रहा है, जो कि यहाँ कितना होना चाहिए, तीन का पावर स्क्वायर, मतलब यहाँ नाइन होना चाहिए था, ये टेन के जगह ये नाइन। यही पद मेरा क्या है, गलत है, तो कौन दस गलत है। Option number B is the right answer. ये नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए फोर, इसमें बोल रहा है दी गई रेखा चित्र में लुप्त संख्या क्या होगी। इसमें लुप्त संख्या मांग रहा है, जो संख्या गायब है। देखिए कहाँ पर गायब है, इसमें गायब है, ये संख्या क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले इसको कैसे निकालेंगे, यहाँ पर पता लगाना है कि ये जो बड़ी संख्या है, देखिए कितना है, ये उनसठ जो है फाइव नाइन, ये कैसे आया है, यहाँ पर पचपन कैसे आया है, उसी तरीका से यहाँ पर वो संख्या आया होगा। तो यही दिमाग लगाना है इसमें। चलिए देखते हैं सबसे पहले कैसे, अगर नौ पचे पैंतालीस गुना कर दें तो नहीं आ रहा है, तो देखते हैं सबसे पहले नौ और पाँच को गुना कर देंगे, नौ पचे पैंतालीस आ गया। अब इसको यदि जोड़ दिया जाए नौ पाँच चौदह, नौ प्लस पाँच, ये देखिए नौ पचा पैंतालीस प्लस नौ पाँच चौदह, ये पाँच चार नौ और चार एक पाँच, देखिए लग ये आ गया उनसठ। तो यहाँ पे देखिए यही तरीका किया गया होगा, ये सात और छः, सात छः बयालीस हो गया, प्लस सात और छः जोड़ देंगे कितना हो गया तेरह, मतलब यहाँ यदि लिख दें तीन दो पाँच चार एक पाँच, मतलब यही खेल चल रहा है इसमें। तो क्या करेंगे, तीन और आठ का गुना कर देंगे कितना आ जाएगा, ऐसे हो जाएगा। देखिए कंफ्यूज नहीं होना, एक बार गुना कर दिया गया, एक बार इसको जोड़ दिया गया संख्या को, तो आठ तिया चौबीस और आठ तीन ग्यारह, तो चार एक पाँच, ये कितना आ जाएगा पैंतीस। Option number C is the right answer होगा। देखिए ये भी आपको, आप लोग को अच्छा तरह से समझ में आया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न बोल रहा है दी गई श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। उसमें लुप्त पद ज्ञात करना था जो गलत था, सो इसमें बोल रहा है इसमें क्या आएगा। तो देखिए सबसे पहले पकड़ते हैं कि दो से पाँच, पाँच से ग्यारह, ग्यारह से बीस, बीस से बत्तीस से संख्या कैसे आ रहा है। तो दो सौ पाँच, दो से पाँच में जाने के लिए कितना का अंतर है, देखिए यहाँ पर दो से पाँच जाने में तीन का अंतर है, पाँच से ग्यारह जाने में कितना गया होगा ये, देखिए यहाँ पर पाँच ये छः का अंतर है। फिर ग्यारह से बीस कितना अंतर है, यहाँ पर नौ का अंतर है। फिर बीस से बत्तीस तो तीन छः नौ लग रहा है, तीन छः नौ के बाद कितना बारह होना चाहिए, तो बीस अब में बारह जोड़ देंगे बत्तीस आ रहा है, मतलब अब कितना होना चाहिए, तो बारह के बाद कितना पंद्रह, मतलब यदि इसमें पंद्रह जोड़ दें तो इसका अगला संख्या मिल जाएगा। तो पाँच और ये दो सात, तीन और एक चार, ये सैंतालीस, फोर्टी सेवन इसका आंसर हो जाएगा। Option number B is the right answer. तो देखिए बहुत ही सिंपल था, इस सब के बीच में क्या हो रहा था, पाँच, ये दो से पाँच जाने में तीन है, पाँच से ग्यारह जाने में छः है, ग्यारह से बीस जाने में नौ है। तो यहीं पकड़ लेंगे कि तीन छः नौ ये बारह का घटना जा रहा है। तो बत्तीस के बाद कितना होगा, बारह के बाद पंद्रह, बत्तीस में पंद्रह जोड़ देंगे, इसका अगला संख्या मिल जाएगा हमको। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या हो रहा है, यहाँ पर सबसे पहले पकड़ना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर ई के बाद एफ, एफ के बाद जे, फिर ओ, फिर यू, फिर बी गया। तो सी से एफ, सी से एफ जाने में कितना लिया, सबसे पहले सबका कोड लिख देंगे। सी का तीन हो गया, देखिए यहाँ पर एफ, एफ का कितना हो जाएगा, एफ का सिक्स होता है कोड, और जे का होता है दस, ये ओ का पंद्रह आ गया, यू का आ गया ये इक्कीस, ये आ गया दो। अब देखिए सबसे पहले इसमें देखेंगे क्या चल रहा है, ये तीन है, छः है, दस है, पंद्रह है, इक्कीस है, ये दो है। तीन से छः जाने में कितना अंक लग रहा है, देखिए यहाँ पर कितना जा रहा है, ये तीन बढ़ रहा है, छः से दस में चार, दस से पंद्रह में पाँच, पंद्रह से इक्कीस में छः, फिर इक्कीस से दो आ गया। इक्कीस से हम ये लेटर कहाँ तक लास्ट जाएगा ए बी सी डी का, आठ, अट्ठाईस तक जाए, ये छब्बीस तक जाएगा, कहाँ तक जाएगा, सॉरी छब्बीस तक जाएगा, ठीक है। अब छब्बीस तक जाएगा तो देखिए छः के बाद कितना बढ़ना चाहिए था, सात, तो इक्कीस में सात जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा छब्बीस के बाद फिर रिटर्न करेगा क्योंकि इक्कीस है, फिर बाईस, तेईस, चौबीस, ये पच्चीस, ये छब्बीस, यहाँ तक जाएगा। फिर छब्बीस से शुरुआत होने लगेगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, इस तरह से जाने लगेगा। मतलब इक्कीस के बाद छः के बाद कितना जाएगा, फिर सात जाएगा, मतलब देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, मतलब दो पर आके ख़त्म होगा। तब यहाँ दो पे ख़त्म हुआ है, ये सात गया, सात के बाद कितना जाना चाहिए, आठ, मतलब आठ जाना चाहिए। दो के बाद देखिए आठ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये दस में ख़त्म होगा, तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच, ये हो जाएगा छः, ये हो जाएगा सात, ये हो जाएगा आठ, देखिए दो ये हो गया, यहाँ पर तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये दस पर ख़त्म हो रहा है। मतलब इसके बाद कितना आएगा, यहाँ पर दस संख्या लिखाएगा, यहाँ कितना लिखाएगा, ये दस, आठ का अंतर होगा। ये दस संख्या जो लिखाएगा, दस किसका होता है, जे का होता है, यहाँ पर लिखे हम लोग अभी जे का दस, देखिए तो ऑप्शन कौन हो जाएगा, जे इसका राइट आंसर हो जाएगा। मतलब इसके बाद क्या आएगा, जे आएगा। सिंपल ये देखना है कि सी से एफ, देखिए तीन से छः, मतलब तीन अंक आगे गया है, एफ से यहाँ जे दस, चार अंक यहाँ आगे चला गया है, ठीक है, पंद्रह से फिर इक्कीस चला गया, छः चला गया, फिर यहाँ सात चला गया, फिर यहाँ आठ चला गया, क्योंकि फिर छब्बीस से फिर रिटर्न एक से शुरुआत होगा, ठीक है। ये देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, बोला दिए गए आव्यूह मतलब मैट्रिक्स में एक्स के स्थान पर क्या आएगा, ठीक है। ये देखिए जो दिया हुआ है बॉक्स बनाया हुआ है, इसमें बोलता है एक्स के स्थान पर इसमें क्या आएगा। तो सबसे पहले हम लोग को पता लगाना पड़ेगा कि ये ये देखिए बड़ा संख्या कौन है, इस इसी पे हम लोग को ध्यान देना है, मतलब ये जरूरी है दोनों संख्या को कोई रूल लगा करके ये 370 लाया है। तो क्या करेंगे इस तरह के प्रश्न को, सबसे पहले देखेंगे कि तीन और सात को क्या किया जाए जो 370 मिले। तो यहाँ पर देखिए ये क्यूब करते हैं क्योंकि बहुत बड़ा संख्या है। तीन का क्यूब करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस। सात का यदि क्यूब करके देखा जाए तो कितना आ जाएगा, ये तीन सौ तैंतालीस आ जाता है। यदि दोनों को जोड़ देंगे तो देखिए आ जाएगा सात तीन दस का जीरो, चार दो छः एक सात, और यहाँ पे तीन सौ सत्तर मतलब आ रहा है। फिर देखते हैं बीच में ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। दो का क्यूब कर देंगे ये आठ आ जाएगा, छः का क्यूब कर देंगे ये दो सौ सोलह आ जाएगा। तो देखिए दो सौ सोलह और आठ कितना हो गया, दो सौ चौबीस हो गया, मतलब वो काम कर रहा है। तो यहाँ जो संख्या होगा वो और यहाँ का क्यूब ऐड करके ये सात सौ तीस आना चाहिए था, मतलब वन का क्यूब करना होगा और ये एक्स का क्यूब करना होगा, तब किसके बराबर आ जाएगा, सात सौ तीस के बराबर आ जाएगा। तो हमको इसका क्यूब चाहिए था, बराबर ये सात सौ तीस माइनस में एक इधर चला जाएगा, ये सात सौ उनतीस, ये हो गया एक्स क्यूब। ये एक्स क्यूब बराबर देखिए सात सौ उनतीस किसका क्यूब होता है, सबसे पहले ध्यान देना पड़ेगा, सात सौ उनतीस किसका क्यूब है। तो यहाँ पर देखिए ये सात सौ उनतीस किसका क्यूब है, ये नौ का क्यूब है। तो ये देखिए क्यूब क्यूब मिल गया इसका, ये पावर मिल गया, तो बेस लिख सकते हैं एक्स बराबर कितना नाइन, ये हम लोग लिख सकते हैं यहाँ से। देखिए एक्स बराबर नाइन, मतलब ये हो गया option number C is the right answer. चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न देखिए प्रॉब्लम एट दिए गए आव्यूह में, मतलब ये मैट्रिक्स होता है इसका अंग्रेजी, ये क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा। तो देखिए यहाँ पर तीन से छः, आठ छप्पन, दस से नब्बे, दो से दो, इस टाइप के प्रश्न में इससे इसको या इससे इसको लाया गया होता है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग पकड़ेंगे इसमें कैसे लाया गया है। तीन से छः, यदि यहाँ तीन से तीन का स्क्वायर करेंगे तो छः आ जाएगा, आएगा क्या नहीं, तीन का स्क्वायर कितना आएगा, नौ आएगा। तीन को दो से गुना करेंगे तो छः आ जाएगा। यहाँ पर देखिए आठ को भी अगर दो से गुना करेंगे तो सोलह नहीं आएगा, मतलब वो फाइल हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए क्या किया गया होगा, तीन का स्क्वायर करके अगर तीन घटा दें तो कितना आ जाता है, तीन का स्क्वायर नौ माइनस तीन, नौ में तीन को घटा देंगे तो छः बचेगा। अब देखते हैं यहाँ पर आठ का स्क्वायर करेंगे और उसी में आठ घटा देंगे, चौंसठ में आठ गया, या ठीक ठीक चौंसठ में आठ गया, चौदह में आठ गया, यहाँ पर छः, यहाँ पर कितना बच गया छः, ये पाँच बच गया, छप्पन, मतलब ये काम कर रहा है। अब देखते हैं ये दस का स्क्वायर करके ये नब यहाँ पर कितना दिया हुआ है, दस को ही घटा देंगे, दस को घटा देंगे, दस का स्क्वायर सौ माइनस दस, ये कितना आ गया, ये नब्बे। दो का स्क्वायर करके दो को घटा देते हैं, दो का स्क्वायर करके दो घटा देंगे, दो का स्क्वायर चार माइनस दो कितना आ गया, ये दो आ गया। अब यहाँ पर क्या रखना चाहिए, देखिए एक का स्क्वायर करके क्या होगा, एक का स्क्वायर में एक घटा देंगे तो ये देखिए जीरो लाया है। तो अब सिंपल ध्यान लगाना है किसका स्क्वायर करके उसको घटा दें जो बीस आ जाएगा। तो देखिए यदि यहाँ पर पाँच का स्क्वायर में पाँच को घटा दें, पाँच का स्क्वायर पच्चीस में पाँच गया तो बीस, मतलब यहाँ पाँच होना चाहिए था। Option number A is the right answer.
तो आई होप ये आप लोग को बहुत अच्छा से समझ में आया होगा। यदि किसी प्रकार की परेशानी हो तो आप कमेंट में बताइए कि सर ये प्रश्न को फिर से समझा समझा दीजिए या फिर कहीं आप फंस रहे हैं तो बताइए, वहाँ पर आपको फिर से कमेंट में समझाया जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। देखिए नेक्स्ट प्रश्न में बोल रहा है दी गई आकृति में क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या होगा। यहाँ पर पूछ रहा है, देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पर क्या आएगा। देखिए सबसे पहले पैटर्न को पकड़ना पड़ेगा कि इसमें क्या किया गया है। तो देखिए यहाँ चौरासी है, ये बारह है, ये चौदह है, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर दिमाग लगाते हैं, ये कितना दिया हुआ है, बारह सत्ते चौरासी, बारह सत्ते चौरासी, चौदह का आधा किया गया होगा। चौदह को दो से भागा देते हैं, कितना बच्चा सात। अब ये सात को ये बारह जो है इधर वाला किनारे वाला संख्या से गुना कर देते हैं तो मेरा यहाँ पर चौरासी आ जाता है। मतलब यही खेल देखते हैं चल रहा है कि अठारह का आधा मतलब अठारह को दो से भागा दे देंगे, बचेगा नौ, फिर इसके किनारे वाला संख्या से गुना कर देते हैं, कितना आ गया ये इक्यासी, मतलब ये सही है। तो यहाँ पर क्या रखा जाए और बाय टू किया जाए, किसका आधा, तो यहाँ पर यदि ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, यदि यहाँ पर सोलह होगा तो सोलह बटे दो करेंगे तो कितना जाएगा आठ। अब ये आठ को ये ग्यारह से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पर, ये देखिए अट्ठासी आ जाएगा। मतलब यहाँ पर सोलह होना चाहिए था क्वेश्चन मार्क के स्थान पर, क्या होना चाहिए, सोलह होना चाहिए था, ठीक है। ये सोलह हो जाएगा इसका राइट आंसर। फिर देखते हैं चलिए लास्ट प्रश्न। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि ये मिसलेनियस प्रॉब्लम मैथ और Reasoning के पढ़ाते हैं इस चैनल पर, और साथ ही साथ मैथ और Reasoning के सारे टॉपिक्स और चैप्टर को भी कवर करते हैं। ये देखिए नेक्स्ट बोल रहा है नीचे दिए गए आकृतियों को देखकर लुप्त संख्या बताइए। यहाँ पर ये कौन संख्या लुप्त है, देखिए यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह संख्या नहीं है, यहाँ पर क्या होगा यह बताना है। यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर ये दो, यहाँ अस्सी, छः, चौबीस, तीन, एक सौ बीस, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क ये छत्तीस। तो क्या करेंगे यहाँ पर, ये देखिए दो से अस्सी या अस्सी से दो, तो अस्सी से दो तो नहीं आ सकता, ये दो से अस्सी लाया गया होगा, ठीक है। तो कैसे लाया गया है या फिर किस तरह से किया गया है, तो देखिए यदि दो से अस्सी को भागा देते हैं तो कितना आता है, चालीस आता है, कितना चालीस। और फिर चालीस को यदि दो से, यही दो से गुना कर दिया जाए तो मेरा अस्सी आ जाता है। यदि ये छः से चौबीस को भागा देंगे तो कितना आ जाएगा, ये चार आएगा। ये चार को यदि यही छः से गुना किया जाए तो मेरा चौबीस आ रहा है, ठीक है। फिर यदि यहाँ पर देखिए एक सौ बीस को तीन से भागा देंगे तो मेरा आ जाएगा तीन चौक चालीस आ जाएगा। ये चालीस को यदि यही तीन से गुना किया जाए तो देखिए यहाँ एक सौ बीस आ जाता है। मतलब है कि ये छत्तीस को कौन संख्या से भाग देंगे? सात से तो नहीं जाएगा, आठ से भी छत्तीस नहीं जाता है, नौ से ही जाता है, तो नौ से जाता है चार बार में। यही चार को फिर यहाँ नौ जो रहेगा नौ से गुना कर देंगे तो नौ से कितना आ जाएगा? छत्तीस आ जाएगा। मतलब ये option number C is the right answer. तो देखिए आप लोग को ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो फिर से एक बार बोल रहा हूँ, इसे लाइक करिए और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, उन तक पहुँचाइए जो कोचिंग करने नहीं जाते हैं या कोचिंग नहीं भी कर पाते हैं, घर से ही तैयारी करते हैं किसी भी कारणवश, तो उसके लिए बहुत ही लाभकारी होगा। फिर मिलते हैं इसका वीडियो सेकंड लेकर के मिसलेनियस प्रॉब्लम वीडियो टू। ये देखिए मिसलेनियस प्रॉब्लम टू के साथ मिलते हैं।